नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ मीडिया 47 और मैं हूं Kajal, आज एक नई वीडियो के साथ। दुनिया के 10 रहस्यमयी मंदिर। इंडिया में दो मिलियन से ज़्यादा मंदिर हैं और इन्हीं मंदिरों में से कुछ मंदिर ऐसे हैं जिनकी कुछ अलग ही मान्यता है। उनमें से पहला है काल भैरव का मंदिर। मध्य प्रदेश के शहर उज्जैन में है भगवान काल भैरव का 6000 साल पुराना मंदिर। यहाँ की परंपरा है कि यहाँ सिर्फ शराब ही प्रसाद के तौर पर चढ़ाई जाती है और चौंकाने वाली बात यह है कि वो शराब का प्याला काल भैरव की प्रतिमा के मुंह पे लगते ही वो प्याला एक पल में ही खाली हो जाता है। और ये शराब पिलाने की प्रथा काफ़ी पुरानी है। इस बात की वैज्ञानिक जांच भी हुई कि शराब जाती कहाँ है, लेकिन कुछ पता नहीं चला। दूसरा है जगन्नाथ मंदिर। कानपुर जिले की घाटमपुर तहसील के बेहटा गांव में है भगवान जगन्नाथ का मंदिर। कहते हैं मंदिर पाँच हज़ार साल पुराना है। इस मंदिर की खासियत है कि मानसून आने से पंद्रह दिन पहले मंदिर की छत से पानी टपकने लगता है, जिसे वहां के लोगों को बारिश के आने का अंदाज़ा लगता है। वहां रहने वाले निवासियों के अनुसार वह इस मंदिर की छत से टपकने वाली बूंदों से ही बारिश का पता लगाते हैं। यदि बूंदें कम गिरी तो कम बारिश होगी और ज़्यादा गिरी, देर तक गिरी तो ज़्यादा बारिश होगी। वैज्ञानिकों और कई लोगों ने इस बात की पड़ताल की, लेकिन अभी तक कुछ पता नहीं चला कि आखिर मंदिर की मंदिर की छत से टपकने वाली बूंदों का राज क्या है। तीसरा है शनि शिंगणापुर। वैसे तो देश में शनिदेव के कई मंदिर हैं, लेकिन महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में स्थित सिंगनापुर का शनि मंदिर विश्व प्रसिद्ध है। इस शनि मंदिर की विशेषता यह है कि यहाँ स्थित शनिदेव की प्रतिमा बिना किसी छत के खुले आसमान के नीचे एक संगमरमर के चबूतरे पर रखी है। इस शहर में भगवान शनि का इतना खौफ है कि शहर के अधिकांश घरों में ना तो कोई खिड़की है और ना ही दरवाज़ा लगे हैं तो सिर्फ पर्दे। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ चोरी नहीं होती। जो भी चोरी करता है उसके साथ कोई दुर्घटना होती है। चौथा है ब्रजेश्वरी देवी मंदिर। कांगड़ा के ब्रजेश्वरी देवी मंदिर में भैरव बाबा की एक अनोखी प्रतिमा है। मंदिर में स्थापित यह प्रतिमा पाँच हजार साल से भी ज़्यादा पुरानी है। इस प्रतिमा की खासियत यह है कि यहाँ आसपास के क्षेत्रों में जैसे ही कोई परेशानी आने वाली होती है तो भगवान भैरव की मूर्ति से आंसू गिरना शुरू हो जाते हैं। मंदिर के पुजारी के अनुसार जब भी प्रतिमा से आंसू गिरते हैं तो वहां आने वाले संकट के लिए पूजा कराई जाती है। हालांकि इन आंसू के पीछे का रहस्य कोई नहीं जान पाया। पांचवा है करनी माता का मंदिर। यह मंदिर जो बीकानेर राजस्थान में स्थित है बहुत ही अनोखा है। इस मंदिर में लगभग बीस हजार काले चूहे हैं। यह मंदिर चूहों वाला मंदिर भी कहा जाता है। यहाँ चूहों को कावा कहते हैं। उन चूहों को वहाँ खाना खिलाया जाता है और वहीं उनकी देखभाल भी की जाती है। यहाँ इतने चूहे हैं कि आपको पैर घिसट कर चलना पड़ता है ताकि कोई भी चूहा आपके पैर के नीचे ना आए, क्योंकि यह अपशगुन माना जाता है। और अगर आपको यहाँ कोई सफ़ेद चूहा दिखता है तो ऐसा माना जाता है कि आपकी सारी मनोकामना पूरी हो जाएंगी। छठवां है ज्वाला देवी मंदिर। यह मंदिर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में कालीधार पहाड़ी के बीच में बना हुआ है। इस मंदिर में अंतकाल से ही ज्वाला निकल रही है, इसी कारण ये ज्वाला देवी के नाम से प्रसिद्ध है। किसी को नहीं पता यह ज्वाला कहाँ से प्रकट हो रही है। इसके अलावा पास ही एक जगह है गोरख डिब्बी, जो कि एक जल कुंड है। इस कुंड में दिखने वाला पानी बहुत ही गर्म और खौलता हुआ है, जबकि छूने पर वही कुंड का पानी ठंडा लगता है।
सातवां है राम सेतु के पत्थर। राम सेतु पूरी दुनिया में एकमात्र ऐसा स्थान है जहाँ के पत्थर पानी में तैरते हैं। यहाँ के पत्थरों को बेचने पर रोक लगा रखी है। ऐसी मान्यता है कि राम सेतु या नल सेतु को बनाने के लिए जिन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था, वे पत्थर पानी में फेंकने के बाद भी समुद्र में नहीं डूबते, बल्कि पानी की सतह पर ही रहते हैं। आठवां है टिटलागढ़ उड़ीसा का शिव मंदिर। टिटलागढ़ उड़ीसा के एक कुमड़ा पहाड़ पर ही स्थित है शिव मंदिर। टिटलागढ़ उड़ीसा का सबसे गर्म क्षेत्र माना जाता है। पथरीले चट्टानों के चलते यहाँ पर बहुत गर्मी होती है, लेकिन मंदिर के अंदर इस गर्मी का कोई असर नहीं होता। यहाँ इतनी गर्मी के चलते मंदिर के बाहर भक्तों के लिए पाँच मिनट भी खड़े रहना मुश्किल होता है, लेकिन मंदिर के अंदर एसी से भी ज़्यादा ठंडी हवाओं का एहसास होने लगता है और ये वातावरण सिर्फ़ मंदिर के अंदर तक ही होता है, बाहर आते ही वही गर्मी। इसके पीछे का रहस्य रहस्य भी आज तक कोई नहीं जान पाया। नौवीं है अमरनाथ गुफा। चौदह हज़ार फुट की ऊंचाई पर स्थित अमरनाथ की गुफा के बारे में तो हम सभी जानते होंगे। लोगों का मानना है कि ये शिवलिंग प्राकृतिक रूप से बनता है। ऐसा माना जाता है कि अमरनाथ गुफा में एक एक बूंद पानी नीचे गिरता है और वही धीरे धीरे बर्फ़ के रूप में बदल जाता है। यह गुफा लगभग 160 फुट लंबी 100 फुट चौड़ी और काफ़ी ऊँची है। कश्मीर में वैसे तो कई कई सारे धाम हैं, लेकिन अमरनाथ धाम का सबसे अधिक महत्व है। दसवां है ऐरावतेश्वर मंदिर। तमिलनाडु के इस मंदिर का निर्माण बारहवीं सदी के चोल राजा ने कराया था। इस मंदिर की खास बात यह है कि यहाँ की सीढ़ियों से संगीत गूंजता है। यहाँ की खास तीन सीढ़ियाँ जिन पर जरा सा भी तेज पैर रखने पर संगीत की अलग अलग ध्वनियाँ सुनाई देती हैं। यह मंदिर भोलेनाथ को समर्पित है। यहाँ देवताओं के राजा इंद्र का सफ़ेद हाथी ऐरावत ने शिव की पूजा की थी, इसलिए इस मंदिर का नाम ऐरावतेश्वर है। और आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही कई जानकारियों के लिए बने रहे हमारे साथ।